हेलो दोस्तो नमस्कार प्रॉफिट गुरु चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूँ तो दोस्तो इस वीडियो में हम मल्टीपल कमपनियों को कवर करने वाले हैं उनसे रेलिटेट क्या क्या अपडेट आ रहा है ये देखने वाले हैं तो उससे पहले मार्केट को देख लेते हैं तो मार्केट में आज बहुत अच्छी तेजी देखने को मिले आप देख सकते हैं अब market दोस्तो daily basis पे इसके उपर जब तक अच्छी तरीके से trading नहीं करने लगता, तब तक दोस्तो 100% confirm नहीं होगा, अभी यहां से दोस्तो 10% ऐसा डर है, ठीक है, कि यहां से बड़ी profit booking भी आ सकती है, क्योंकि काफी बार यहां से आ चुकी है, और कहां तक जाती है, 17,000 तक, जो की काफी बड़ा एक demand area दोस्तो market का देखने को मिलता है, अब देखते हैं आगे market का क्या update आता है, market का previous close तो 17,486, open होता है दोस्तो 17,568, यह high लगाता है 17,607 का यहां पर, उसके साथ ही दोस्तो यहां पर low लगाता है 17,400 बहुत तरका, मतलब एक अच्छी range में दोस्तो market में क्या update आता है, ठीक है, जैसा भी आएगा फटा बट्चे हम आपको update करेंगे, तो फटा बट्चे इस वीडियो को like करेंगे और चैनल को subscribe करिए, ठीक है, तो चलते हैं, हमारी first company को देख लेते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तो, आरती industry का जो stock है, आज वो काफी जादा गिरा है, और यह जैसे ही गिरा ना दोस्तो, ठीक है, बहुत सारे investor को समझ में नहीं आया कि यह क्यों गिरा, ठीक है, और वो काफी जादा डर गए, तो मैं उनको यहां पर पूरा clear कर दूँगा, कि दोस्तो, आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है एक reason है, जिसके करण दोस्तो, यह आज इतना गिरा है, ठीक है, इसका previous close था दोस्तो, आप देख सकते हैं, 747 रुपे 90 परसे का, यह open होता 650 पर, high लगाता 710 का, और low लगाता 642 रुपे के आसपास का, ठीक है, इसके साथी दोस्तो, इसका 52 बिक का है, 52 बिक का लोग बहुत बढ़िया देखने का में मिलता है, ठीक है, लास्ट एक साल के performance की में बात करता हूँ, तो एक साल में stock 32 परसेंट गिर चुका है, ठीक है, लेकिन यहां का performance जो दिखता है न वो तो बहुती शांदार दिखता है, company market में काफी पुरानी हमें देखने का मिलती है, और जो performance इस साइट पर आज चुकें, यह देखें, एक letter बना हुआ है, ठीक है, मतलब एक letter का आज date है, ठीक है, मतलब इसका दिन था आज, मतलब आज record date था, ठीक है, किसके related था वो आगे बताता हूँ, देखें, आज stock ने 642 रुपे, 80 परसे का low लगाया है, मतलब इसका 52 बिक का low लग ठीक है, यह company का ही चाल रहता है, कि जिस date को क्या किया था, company ने 52 बिक का high लगाया था, एक साल पहले, उसी दिन दोस्तों क्या किया, उन्होंने record date रखा, क्योंकि पता है, कि उसी दिन दोस्तों इस purpose से अगर record date रखेंगे, तो profit booking आएगी, और यह अपना definitely 52 बिक का low है वो ल आ जाएगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं, खाली साल अलग है, और आज का delivery pattern कितना है, देख सकते हैं, 28% के आसपास का है, company information पर आप लोगों को पता चलेगा दोस्तों, कि किस चीच का आज record date, X date था, तो जो X date था दोस्तों आप देख सकते हैं, 19 अक्टमबर, मतलब record date है किसके relative date, D merger से related, ठीक है, आरती industry का दोस्तों एक separate business जो है, जिसका नाम है आरती फार्मा लेब, वो दोस्तों क्या हो रहा है, इससे अलग हो रहा है, और आज दोस्तों जो process है, वो पूरी तरीके से चालू हो चुकी है, और जो swipe ratio भी निकल के आया है, कि आरती industry के जिसके पा एक share मिलेगा, जिसने कल तक खरीदा है दोस्तों उसको ये मिलेगा, ठीक है, मतलब चार के हिसाप से मिलेगा, और तीन होंगे तो नहीं मिलेगा कुछ भी, चार होंगे तो मिलेगा, और पांच होंगे तो दोस्तों चार का मिलेगा, एक का कुछ नहीं मिलेगा, जिसने आज खरीदा दोस्तो उसको कुछ नहीं मिलेगा जिसने कल खरीदा उसको कुछ नहीं मिलेगा ठीके ये बात साप हो गई है और company का production तो बैसे भी बहुत अच्छा है company का दोस्तो जो आरती फार्मा लेप जो business अलग हो रहा है वो भी बहुत तकड़ा हमें देखने को मिलता है अब यह दोस्तो किस प्रकार से हमें update आते देखने को मिलता है जैसा भी update आएगा हम definitely आप लोगों को provide करेंगे चलिए second company को देख लेते हैं तो दोस्तो हम आचुके हैं एक दूसरी company के उपर जिसका नाम में पिरामल इंटरप्राइज लिमिटेड सेम प्रोसेस हमें देखने को में ली आर्थी इंडस्टी के जैसी इसकी भी ठीके लेकिन आज इस टॉक गिरा नहीं क्योंकि इसका जो डी मर्जर का एक्स डेट था वो था दोस्तो 30 अगस्त के दिन ठीके अगस्त सितंबर पूरा बीत किया और मीड अक्टोंबर मतलब डेड से दो महने के अंदर अंदर दोस्तो जो डी मर्जर का प्रोसेस है वो पूरा हो गया तो सेम आर्थी इंडस्टी के साथ भी ऐसा ही होगा और आज की डेट में दोस दोस्तो आज मार्केट में आया ठीके इसमें करीवन आप देख सकते हैं काफी बड़े पॉइंट की गिरावट है और इसने दोस्तो क्या किया देखे इस प्राइस से टूट के आया है ठीके ओपन हुआ दोस्तो सेम प्राइस का हाई और लो लगा दी 190 रुपे के आस पास का मतलब आज दोस्तो सेटलमेंट हुआ है मतलब यह मान के चलिए मतलब आते से दोस्तो इसने 5-6% की गिरावट हमें देखने को मिली है ठीके जब दोस्तो यह बिजनस अलग हो रहा था ना आरती इंडरस्टी के अंदर से तब दोस्तो हमें काफी बड़ी जब वो डी मर्जर का जो शेर है उसमें काफी तेजी देखने को मिली थी ठीके तो यहां पर भी दोस्तो पिरामल फार्मा लिमेटेड जो पिरामल इंटरपैस का एक शेपरेट बिजनस था वो अलग होके आज मार्केट में लिस्ट हुआ है तो आप जरू दोस्तो इन दोनों कमपनियों को भी जानी है ठीके जिसने दोस्तो क्या किया है अपना क्यू टू का जो नंबर हमें दिखा दिया है जिसमें जो प्रॉफिट है दोस्तो वह 8% राइस हुआ है यहां पर क्यू टू आना था ठीके अपडेट दोस्तो यह रिजल्ट ओपन मार्केट में ही आया तो बहुत बढ़ि किया है ठीके जो रेवेन्यू है वो यह एर अनियर बेसेस पे 18.3% इंक्रीज हुआ है आथ देख सकते हैं 4,599 करोड का देखने को मिल रहा है जो एग्जिट पोल था ठीके एस्टीमेट का वो था 4,310 का उसको बीट किया है बहुत अच्छी तरीके से उसके साथ ही आप द नमबर हमें देखने को मिल रहा है और उसके साथ ही दोस्तों जो शेर होल्डर के लिए बहुत बड़ी खुशी है 120 रुपे पर शेर के साफ से दोस्तों डिविडेंट भी हमें देखने को मिल रहा है यह सेकेंड इंट्रिम डिविडेंट है तो यह काफी जल्दी आप लोग के दार मुमिंट देखने को स्टॉक में मिला और स्टॉक 19,800 पे क्लोज हुआ है करीबन 72% की तेजी के साथ प्रीवेस क्लोज था 19,380 का सेम प्राइस पे ओपन होता है और लो लगाता है पहले 19,254 का देन उसके बाद यहां पर लगाता है हाई 19,848 का मार्केट केप के अगर मैं बात कहता हूँ तो एक लाग इंक्यान बेजार करोड का मार्केट केप है P.E.N.E.C. थोड़ा सा महेंगा है ठीक है क्योंकि दोस्तों जो स्टॉक का प्राइस है आप देख सकते हैं काफी महेंगा है ठीक है और E.P.S. उस एकॉर्डिंग नहीं बढ़ता जिस एकॉर्डिंग बढ़ना चाहिए ठीक है डिविडेंट डिल तो बहुत ही जोड़ता है आपने अभी देखाईए 52,000 के हाई की मैं बात कहता हूँ तो 20,200 का 52,000 का हाई है overall का performance आकर मैं आपको दिखाता हूँ इस company का तो ये company market में काफी पूरानी है और company का जो chart pattern आप देख सकते हैं कितने शांदा तरीके से उपर उपर जाते जा रहा है तो जरू दोस्तो आप एक FMCG company जिसका नाम है Nestle India Limited का उसको आप क्या कर सकते हैं अपनी focus में रखकर चल सकते हैं ठीके तो ये था दोस्तो multiple company के related update तो फटा पट्चेस वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें क्योंकि और भी इसी प्रकार से weathering वीडियो हम आप लोगों के लिए लाने वाले तो thank you दोस्तो